ओम शांति। हम अव्यक्त मुरली रिवाइज कर रहे हैं। आज है साठवीं अव्यक्त मुरली। आज के अव्यक्त मुरली का विषय है त्रिमूर्ति लाइट्स का साक्षात्कार।
लाइफ
त्रिमूर्ति लाइट्स का साक्षात्कार। त्रिमूर्ति ब्रह्मा, विष्णु, महेश। परंतु कौन सी लाइट आज दिखा रहे हैं? त्रिमूर्ति लाइट्स का है तो ढेर सारी लाइटें होनी चाहिए, तीन तो होनी चाहिए। का साक्षात्कार। साक्षात्कार किसे कहते हैं?
साक्षात्कार तो बात कम्युनिकेट करते हैं।
हाँ, स्पष्ट होना कि आप कौन हो और मैं कौन। ये रिवाइज हो रही है मुरली उन्नीस छः सत्तर की है। ये उन्नीस छः सत्तर की मुरली है। ब्राह्मणों को त्रिमूर्ति शिववंशी कहते हो ना? त्रिमूर्ति बाप के बच्चे स्वयं भी त्रिमूर्ति है। शिव बाबा त्रिमूर्ति तो बच्चे भी क्या हैं? त्रिमूर्ति। बाप भी त्रिमूर्ति है, जैसे बाप त्रिमूर्ति वैसे आप भी त्रिमूर्ति हो। तीन प्रकार की लाइट्स साक्षात्कार की जाती है, वे मालूम है कौन सी है? जो ब्राह्मणों के तीन प्रकार की लाइट्स साक्षात्कार होते रहते हैं। आप लोगों से लाइट का साक्षात्कार होता मालूम पड़ता है। त्रिमूर्ति वंशी त्रिमूर्ति बच्चों की तीन प्रकार की लाइट्स का साक्षात्कार होता है। वो कौन सी लाइट लाइट्स है? लाइट्स हैं नंबर एक, तो लाइट का साक्षात्कार होता है नैनों से। लाइट का साक्षात्कार होता है नंबर एक नैनों से। कहते हैं ना कि नैनों की ज्योति, नयन ऐसे दिखाई पड़ेंगे जैसे नैनों में दो बड़े बल्ब जल रहे हैं। दूसरी होती है मस्तक की लाइट। पहले हम पहली लाइट को देखें, फिर मस्तक की लाइट को देखेंगे। क्या होता है कि खुशी में आंखें चमकती हैं। जब आप दुखी हैं तो आंखों में नशा, खुशी नहीं होती और चमक वो नहीं होती, पता लगता है। तो हम परमात्मा की संतान है और जो हमें मिल रहे हैं वो मेरे बाप के बच्चे हैं।
तो वो जो जैसे एक माँ हो, एक बच्चा हो, मतलब अपने बच्चे को देखकर कैसे खुशी होती है, अपने मामा को देखकर कैसे खुशी होती है, मतलब ऐसे ही हम अपने परिवार को देख रहे हैं, पारलौकिक परिवार को देख रहे हैं। तो जब हम अपनी अवस्था में होंगे, मीन्स जब हम आत्म स्मृति में होंगे, तब हमारे इन स्थूल नैनों से खुशी के बल्ब चमकते हुए दिखाई देंगे और जो वो महसूस करेंगे कि ये अपने हैं।
जब हम कहाँ होंगे?
यही होंगे, कहीं नहीं होंगे, यही होंगे। मतलब हमारी जो लाइट है वो आँखों से दिखाई देगी।
दिखाई
पहली लाइट मतलब हम खुश है ना, किसको देखकर खुश हुए? ये मेरे बाप के बच्चे हैं, ये मेरे बाप का परिवार है, सारा विश्व एक परिवार है। अपनापन उनके प्रति आपका, उनको अपनापन महसूस कराएगा ना। ये बच्चा माँ को देख करके खुश हो जाता है ना, ऐसे ही आपको देख करके भी वो क्या हो जाएँगे, खुश। तो किसको देखते हैं? आँखों को देखते। दिखाई पड़ेंगे जैसे नैनों में दो बड़े बल्ब जल रहे हैं। दूसरी होती है मस्तक की लाइट, तीसरी होती है माथे पर लाइट का क्राउन, ताज।
पीछे चारों तरफ
वो नहीं होगा, देखो अभी ये कोशिश करना है जो तीनों ही लाइट्स का साक्षात्कार हो, कोई भी सामने आए तो उनको ये नयन बल्ब दिखाई पड़े, ज्योति ही ज्योति दिखाई दे।
मस्तक
जैसे अंधियारे में सच्चे हीरे चमकते हैं ना, जैसे सर्च लाइट होती है, बहुत फोर्स से और अच्छी रीति फैलाते हैं, इस रीति से मस्तक के लाइट्स का साक्षात्कार होगा। और माथे पर जो लाइट का क्राउन है वे तो समझते हो जैसे त्रिमूर्ति लाइट्स का साक्षात्कार है। एक एक से होना है,
एक
एक एक से मतलब प्रत्येक से होना है। तब कहेंगे ये तो जैसे फरिश्ता।
अब ये तीनों में क्या है कि पहला है अपनापन, नयनों से अपना प्यार का जो है उनको अनुभव हो।
नैनों से
और दूसरा है चेहरा खुश, आंखें भी, आंखें मतलब आंखों में देखते ही उसे लगे कि अपनापन अपने है, उनको दूसरों को लगे, दूसरों को दिखाई दे। फिर चेहरे से लगे कि ये अपना है, लाइट हल्का एकदम, क्योंकि ऑफिशियल भी ना लगे। चेहरा हमारा ऑफिशियल होगा तो बात नहीं कर सके।
सरल नहीं होता ना, सरल नहीं।
हाँ, सरल एकदम, जितना भी होंगे उतना सरल होंगे, तो वो लाइट, वो भी क्या है, लाइट है। और तीसरा, उनको लगे कि ये हमारा शुभ चिंतक भी है, कर्तव्य।
लाइट
लाइट का क्राउन,
फरिश्ता
क्राउन कैसे होगा कि उनको ये अनुभव हो कि ये हमारा शुभ चिंतक है, ये हमारा कल्याण करने वाला है। जिम्मेवारी हम, हमारे से जिम्मेवारी उनको महसूस हो ना कि हमने सारे विश्व का कल्याण करना है। ये क्राउन हमारी जिम्मेवारी का क्राउन, उनको जिम्मेवारी भी अनुभव हो, हमारा हल्कापन भी उनको अनुभव हो, और खुशी भी उनको ऐसा लगे कि अपनापन, आंखों में अपनापन, चेहरे में हल्कापन और मस्तिष्क पर क्या हो, लाइट का क्राउन, जिम्मेवारी उनको आभासित हो कि हाँ ये हमारा कल्याण करने वाले। बाकी कोई क्राउन ऊपर निकल नहीं आएगा, दिखाई नहीं देगा, पर तो उनको लगे कि ये हमारे कल्याण करने के जिम्मेवार है।
लाइट का क्राउन वैसे नहीं निकलता, विचार जैसे संकल्प होते हैं ना वैसे बाहर निकलते हैं।
वो सामान्य बेचारे कहाँ देखेंगे,
हाँ वो तो सूक्ष्म होता है वो, पर वो कैमरा है।
उनको क्या दिखाई देगा? हाँ, तो उनको क्या दिखाई देगा? एक एक वो तो क्रिया, क्या, क्या बोलते हैं, क्रिलियन, क्रिलियन कैमरा है, औरा कैमरा है, एक एक से होना है, तब कहेंगे ये तो जैसे फरिश्ता है।
क्लैरिटी
हल्का अपनापन और हमारा शुभ चिंतन। साकार में नयन, मस्तक और माथे के क्राउन के साक्षात्कार स्पष्ट होंगे। नयनों तरफ देखते देखते लाइट देखेंगे और तुम्हारी लाइट को देखकर दूसरे भी जैसे लाइट हो जाएंगे। आप हल्के हैं, उनके अंदर भी हल्कापन आ जाएगा।
कितना भी मन से व स्थिति से भारीपन होगा, कितने भारी होंगे वो, परंतु आप उनको अपने लगेंगे, उनका सारा भारीपन क्या हो जाएगा? हल्का। भारीपन हो लेकिन आने से क्या हो जाए वो आपके पास हल्के हो, क्योंकि हल्का तो बच्चा किसके पास पहुंचेगा? माँ के पास पहुंचेगा, तो क्या हो जाएगा? हल्का। और दूसरे के पास पहुंचेगा तो भारी रहेगा, तो हल्का नहीं। अपनापन, माँ वाला अपनापन मतलब हमारा उनको महसूस। ऐसी स्टेज अब पकड़नी है, क्योंकि आप लोगों को देखकर और सभी भी अपनी स्थिति ऐसी करेंगे, जैसे आप करोगे वैसे दूसरे करेंगे ना। अभी से ही अपना गायन सुनेंगे। द्वापर का गायन कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन ऐसे साक्षात्कार मूर्त और साक्षात मूर्त बनने से अभी का गायन अपना सुनेंगे। आपके आगे आने से लाइट ही लाइट देखने में आए, ऐसे होना है। मधुबन ही लाइट का घर हो जाएगा। ये दीवे आदि देखते भी जैसे कि नहीं देखे, जैसे वतन में लाइट ही लाइट देखने में आती है, वैसे ये स्थूल वतन लाइट का हाउस हो जाएगा। जब आप चैतन्य लाइट हाउस हो जाएँगे तो फिर या मधुबन भी लाइट हाउस हो जाएगा। अभी ये है लास्ट पढ़ाई की लास्ट सब्जेक्ट, लास्ट पढ़ाई की लास्ट सब्जेक्ट प्रैक्टिकल में। थ्योरी का कोर्स खत्म हुआ, प्रैक्टिकल कोर्स की लास्ट सब्जेक्ट है। इस लास्ट सब्जेक्ट में बहुत फास्ट पुरुषार्थ करना पड़ेगा। इस स्टेज के लिए ही गायन है। बाप दादा से कब विदाई नहीं होती, माया से विदाई होती है। बाप दादा से तो मिलन होता है। ये थोड़े समय का मिलन सदा का मिलन करने के निमित्त बन जाता है। बाप के साथ गुण और कर्तव्य मिलना यही मिलन है। यही प्रयत्न सदैव करते रहना है। अच्छा, संकल्पों को ब्रेक लगाने का मुख्य साधन कौन सा है मालूम है? जो भी कार्य करते हो तो करने के पहले सोचकर फिर कार्य शुरू करो।
जो कार्य करने जा रहा हूँ वे बाप दादा का कार्य है, मैं निमित्त हूँ। जब कार्य समाप्त करते हो तो जैसे यज्ञ रचा जाता है तो समाप्ति समय आहुति दी जाती है। इस रीति जो कर्तव्य किया और जो परिणाम निकला वे बाप को समर्पण स्वाहा कर दिया। फिर कोई संकल्प नहीं, फिर उसके बाद सोचो नहीं। निमित्त बन कार्य किया और जब कार्य समाप्त हुआ तो स्वाहा। फिर संकल्प क्या चलेगा? जैसे आग में चीज डाली जाती है तो फिर नाम निशान नहीं रहता, वैसे हर चीज की समाप्ति में संपूर्ण स्वाहा करना है, फिर आपकी जिम्मेवारी नहीं। जिसके अर्पण हुए फिर जिम्मेवार वे हो जाते हैं। फिर संकल्प काहे का? जैसे घर में कोई बड़ा होता है तो जो काम भी किया जाता है तो बड़े को सुनाकर खाली हो जाते हैं, ठीक है। वैसे ही जो कार्य किया, समाचार दिया, बस अव्यक्त रूप को सामने रख ये करके देखो। जितना जो सहयोगी बनता है उनको एक्स्ट्रा सहयोग देना पड़ता है। जैसे अपनी आत्मा की उन्नति के लिए सोचते हैं, इस रीति शुभ भावना, शुभ चिंतक और शुभ चिंतन के रूप में एक्स्ट्रा मदद दोनों रूप से किसी भी आत्मा को विशेष सहयोग दे सकते हो, देना चाहिए। इससे भी बहुत मदद मिलती है। जैसे कोई गरीब को अचानक बिगर मेहनत प्राप्ति हो जाती है, उस रीति जिस भी आत्मा के प्रति ऐसा सहयोग दिया जाता है वे आत्मा भी महसूस करती है हमको विशेष मदद मिली है। साकार रूप में भी एक्स्ट्रा कोई आत्मा को सहयोग सहयोग देने का सबूत करके दिखाया ना, उस आत्मा को स्वयं भी अनुभव हुआ, यस, इस सर्विस, ये सर्विस करके दिखानी है।
ये सर्विस करके दिखानी है। जितना जितना आप सूक्ष्म होते जाएँगे, उतना ये सूक्ष्म सर्विस भी बढ़ती जाएगी। स्थूल के साथ सूक्ष्म का प्रभाव जल्दी पड़ता है और सदा काल के लिए। बाप दादा भी विशेष सहयोग देते हैं, एक्स्ट्रा मदद का अनुभव होगा। एक्स्ट्रा मदद का अनुभव होगा, मेहनत कम और प्राप्ति अधिक। अच्छा, बाप दादा बच्चों से जितना अविनाशी स्नेह करते हैं, उतना बच्चे अविनाशी स्नेह रखते हैं सबके प्रति। ये अविनाशी स्नेह यही एक धागा है जो 21 जन्मों के बंधन को जोड़ता है, सो भी अटूट स्नेह। जितना पक्का धागा होगा उतना ही ज्यादा समय चलता है। ये संगम का समय 21 जन्मों को जोड़ता है। इस संगम के युग का एक एक संकल्प, एक एक कर्म 21 जन्मों के बैंक में जमा होता है। इतना अटेंशन रखकर फिर संकल्प भी करना है, जो करूंगा वे जमा होगा। तो कितना जमा होगा? एक संकल्प भी व्यर्थ ना जाए। एक संकल्प भी व्यर्थ हुआ तो जमा कट हो जाता है। तो जमा जब करना होता है तो एक भी व्यर्थ ना हो। कितना पुरुषार्थ करना है, संकल्प भी व्यर्थ ना जाए। समय तो छोड़ो, अब पुरुषार्थ इस सीमा पर पहुंच रहा है जैसे पढ़ाई दिन प्रतिदिन ऊंची होती जाती है, तो ये भी ऐसे है, बड़े क्लास में पढ़ रहे हो ना। अब कहाँ आ गए? बड़ी क्लास में आ गए ना। अच्छा, और विस्तार से जानने के लिए 140 देशों में प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें। और यदि कोई प्रश्न हो तो 9213106986 पर केवल टेलीग्राम करें। 965069272270 पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।